Hello friends, welcome to my channel Cooking World. आज हम बनाएँगे Gobi aalo ke subji, वो भी Bina tamatar की। इसके लिए हम एक पैन में तेल डालेंगे। तेल जैसे ही हमारा बढ़िया से गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे गोभी और इसे भी बढ़िया से पका लेंगे, बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होते तक। अब देखिए गोभी हमारी बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब उसी पैन में थोड़ा सा और ऑयल डाल देंगे और उसमें डालेंगे दो चम्मच जीरा। अब हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन, जिसे मैंने कूट लिया है। अब इसमें डालेंगे चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम डालेंगे आलू, जिसे मैंने पतला पतला काट लिया है। इन सभी को भी बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। इसे दो से तीन मिनट पका लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। और पाँच मिनट होने के बाद हम इसमें डालेंगे गोभी, जिसे हमने पहले से ही तल लिया था, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला। अब इन सभी को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। देखिए बढ़िया से हमारी सब्ज़ी मिक्स हो गई है। अब हम डालेंगे इसमें एक कटोरी पानी। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे मटर। मटर को मिक्स करने के बाद इसे अच्छे से पका लेंगे जब तक इसका पानी सूख ना जाए। अब देखिए इसका पानी बढ़िया से सूख गया है। सूखने के बाद हम इसे बढ़िया से सर्व कर लेंगे। तो है ना आसानी से बनाना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब।